डियर स्टूडेंट्स, तो अब तक हमने देख लिया कि प्रतिशत की डेफिनेशन क्या होती है और इसकी और इसकी एप्लीकेशंस हम आज देखेंगे। इसके साथ साथ जो हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था वो हमने जाना कि एक बटे दो को कैसे पचास प्रतिशत लिखा जाता है, सही है, कैसे हमने प्रतिशत को फ्रैक्शन में लिखा, फ्रैक्शन को प्रतिशत में लिखा, ये चीजें हम सीख चुके हैं। अब इसके बाद जो हमें सीखना है वो हमें सीखने हैं कंसेप्ट्स। अब तक हमारे बेसिक चल रहे थे, बेसिक हमारे, अगर आपने पिछली वीडियो बार बार देखी है और जो प्रीवियस जो आपके दिमाग में घुसा हुआ था परसेंटेज के बारे में उसको डिलीट करके देखी है तो आप समझ पाए होंगे आप किस दिशा में जा रहे हैं। आप अब जो सीखेंगे वो सबसे तगड़ा कंसेप्ट है अब तक का। अब ये तो आपकी बहुत हेल्प करेगा, बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। अब इसको शुरुआत करते हैं। <clears throat> अमूमन एक क्वेश्चन बड़ा अच्छा पूछा जाता है, बार बार एग्जाम में आता है, बार बार आया है, एसएससी में तो बहुत बार आया है, CHSL के एग्जाम में आप उन्होंने हर बार ये क्वेश्चन पक्का देखते होंगे, चाहे दो, दो हजार अठारह से अठारह सी CHSL, सत्रह CHSL, सोलह CHSL, जितने भी हैं सब कोई भी पेपर उठा के देख लो, ये क्वेश्चन आपको एक सौ एक प्रतिशत मिलेगा लगभग हर सेट में। देखें वो क्वेश्चन क्या होता है। क्वेश्चन ये बोला जाता है कि यदि किसी संख्या में उसी संख्या का, ध्यान से सुने, यदि किसी संख्या में उसी संख्या का सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत, कितना, सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत क्या कर दिया जाए, जमा कर दिया जाए, क्या कर दिया जाए, जमा कर दिया जाए, तो वह संख्या, तो वह संख्या थ्री फोर थ्री हो जाती है, थ्री फोर थ्री जीरो हो जाती है। क्या बोला, यदि किसी संख्या में उसी संख्या का सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत जमा कर दिया जाए तो वह संख्या थ्री फोर थ्री जीरो हो जाती है। If sixteen is to two by three percent of any number is add to itself, ध्यान से सुने, if sixteen is to two by three percent of any number is add to itself then the number become three four three zero. Find the original number, find the original number, find the original number, find the original number. ये हमारा क्वेश्चन रहता है, क्लियर है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, आप चाहो तो प्रीवियस के कोई भी उठा के जब प्रीवियस ईयर का हम अध्ययन करेंगे वहां भी देखेंगे, और यहाँ पे आप अपनी तरफ से भी देख सकते हैं, कोई भी प्रीवियस ईयर का पेपर उठा के देखो, वहां आपको पता लगेगा ये क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है। सही है। आज इसका सोल्यूशन देखते हैं। अगर आप ऑर्डिनरी मेथड से करवाओगे वो अब पढ़ाने का कोई फायदा भी नहीं है। यस और नो। हमें बस यही जानना है कि हम कैसे कैसे अपना करके एग्जाम निकाल लें और अपने कंसेप्ट जो हैं अपने माइंड में बिठा लें। उसके लिए आपने बेसिक वाली वीडियो जो प्रीवियस लेक्चर में हुआ है वो आपने देख लिया होगा। अब आगे चलते हैं। Sixteen is to two by three percent, इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ हम सीख चुके हैं। <clears throat> ये किसमें है? ये सही बटे में लिखा हुआ है। आमूनन सब बच्चे जानते हैं कि कैसे एक सही बटे को प्रतिशत में लिखा जाता है। यदि फिर भी किसी को नहीं आता तो ध्यान से सुने। थ्री की गुणा जो भी तुम्हारे इस डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है उसकी गुणा इससे करवानी है। किससे? सिक्सटीन से। क्लियर है? क्या करवानी है? इसकी गुणा करवानी है। सही है। जो रिजल्ट आए, जो रिजल्ट आए आपका उसके प्लस कर देना है किसमें? दो में। उसको क्या कर देना है? प्लस कर देना है दो में। तो देखिए क्या आता है, सोलह तीये अड़तालीस, अड़तालीस प्लस दो कितना होता है बच्चे? पचास, पचास बटे तीन। प्रतिशत का अर्थ क्या होता है? प्रतिशत का अर्थ होता है एक बटे सौ। तो गुणा में क्या, क्या कर देंगे? एक बटा सौ, पचास दूनी सौ, that is equal to one by six. और ये भी बात हमारी टेबल से आती है। यस और नो? उस टेबल में भी लिखा हुआ है कि सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत का अर्थ कितना होता है? एक बटा छह। तो मैं यहां पे लिख देता हूं कि सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत बराबर होता है एक बटे छह के। सही है। अब आगे फर्दर हमारे बेसिक फंडे काम आएंगे इसमें। मैंने क्या बताया था, whatever be the written in the numerator will be the प्रतिशत of, will be the percentage of denominator. Yes और नो? ये बात हमने सीख ली है। तो हम यहां पे भी वही एरो का निशान लगाते हैं कि छह का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत कितना? एक। कितना? एक। क्लियर है। ये छह क्या होता है? हमारा बेस होता है। क्या होता है? हमारा बेस होता है। छह जो है वो होता है हमारा बेस। क्लियर है जी। सिक्स हमारा क्या होता है? बेस होता है। अब आगे चलते हैं। छह हमारा हो गया जी बेस। अब उसने क्या पूछा? फाइंड द ओरिजिनल नंबर. ये सारा जो ड्रामा चल रहा है किस पे चल रहा है? ओरिजिनल नंबर पे चल रहा है और उसी पे डील करनी है हमें। मैंने क्या बोला, छह क्या है हमारा बेस। इस छह को ही क्या मान लेता हूं, वो नंबर मान लेता हूं। छह को मैं क्या मान लेता हूं, वो नंबर मान लेता हूं जो अगला मेरे से पूछना चाह रहा है। यस और नो? मैंने नंबर क्या मान लिया, छह मान लिया। फिर आप पूछोगे सर छह ही क्यों माना? मैंने छह इसलिए माना क्योंकि मेरे को छह क्या लगता है, बेस लगता है, और होता भी है, इसलिए मैंने इसको क्या माना, ओरिजिनल नंबर। मैंने छह को ओरिजिनल नंबर मान लिया। तो फिर मैं क्या लिखूंगा, क्वेश्चन की लैंग्वेज एक बार फिर पढ़ूंगा। क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या थी, यदि किसी नंबर, नंबर मैंने कितना माना, छह, यदि किसी संख्या में उसी संख्या का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत यानी कितना, एक, कितना, एक, क्या कर दिया जाए, जमा कर दिया जाए, यानी छह में कितना जमा कर दिया जाए, एक जमा कर दिया जाए, तो संख्या कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी। अगर मैं मेरे अनुसार चलूं और मेरे हिसाब किताब से चलूं तो मेरे को पता लगेगा कि छह का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत कितना होता है, एक होता है, और उसको क्या कर दिया जाए, जमा कर दिया जाए। तो मैंने क्या किया, छह का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत कितना, एक, क्या कर दिया, जमा कर दिया, तो वो संख्या कितनी हो गई, सात हो गई। क्लियर है। मेरे अनुसार वो संख्या कितनी है, सात है।
मेरे अनुसार वो संख्या कितनी है? सात है। एग्जामिनर ने क्या बोला? एग्जामिनर मेरे को क्या बोलना चाहता है? सात की वैल्यू कितनी है? थ्री फोर थ्री जीरो। कितनी है? थ्री फोर थ्री जीरो। ये लिख दिया जी three four three zero. Yes और नो? सात की वैल्यू थ्री फोर थ्री जीरो के बराबर है तो एक की वैल्यू किसके बराबर होगी? Three four three zero by seven. Yes और नो? ये इससे कट गया, उत्तर कितना आएगा? फोर नाइनटी। कितना आएगा? फोर नाइनटी। यानी कि इस बात को समझें कि सात केला की कीमत, सात बनाना, सेवन बनानाज की कीमत थ्री फोर थ्री जीरो थी। यस और नो? सात केला की कीमत थ्री फोर थ्री जीरो थी, तो एक केले की कीमत कितनी आ गई? चार सौ नब्बे रुपए। सही बात है, एक की वैल्यू कितनी आ गई? चार सौ नब्बे। और तुम्हें किसकी निकालनी है? छह की निकालनी है। छह की क्यों निकालनी है? क्योंकि छह हमारा क्या है? बेस है, और छह ही हमने क्या माना था? वो नंबर माना था, इसलिए एक की वैल्यू चार सौ नब्बे है तो छह की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चार सौ नब्बे गुणा छह। यस और नो? चार सौ नब्बे गुणा छह, उनचास छिक्के, उनचास छिक्के कितने होते हैं? दो सौ चौरानवे, साथ में जीरो। क्लियर है? तो यानी कि नंबर वो कितना आ गया? Two nine five, two nine four zero. यानी कि ओरिजिनल नंबर क्या है? टू नाइन फोर जीरो। यानी कि जो नंबर उसने मेरे से पूछा कि शुरुआत में नंबर कितना था, वो कितना था? टू नाइन फोर जीरो था। आप इस मेथड को अपने अलग-अलग क्वेश्चन में या कोई भी रेफरेंस बुक या प्रीवियस ईयर कोई भी बुक आप लगा रहे हो, वहां पे इस मेथड को लगा के देखें, आप पाएंगे कि आप जिस स्पीड से पहले कर रहे थे उससे दुगनी स्पीड से अब कर रहे हो, साथ में कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग के साथ। तो अब हम सीखते हैं कैसे एक प्रतिशत का क्वेश्चन अलग-अलग चैप्टर में भेस बदल के आ जाता है। यस और नो? मैंने बताया था आपको, मेरे पढ़ाने का तरीका ऐसा है कि मैं हर चीज को रिलेट करके पढ़ाता हूं। ऐसे ही हमने एक क्वेश्चन देख लिया जिस क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि यदि किसी संख्या में उसी संख्या का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत जमा कर दिया जाए तो वह संख्या थ्री फोर थ्री जीरो हो जाती है। तो बताइए ओरिजिनल नंबर क्या था, तो बताइए शुरुआत की संख्या क्या थी। तो हमने पाया कि वह संख्या कितनी होती है, टू नाइन फोर जीरो होती है। अब आप आगे चलते हैं, हम वो प्रतिशत का क्वेश्चन अब रिलेट करते हैं सिंपल इंटरेस्ट में। सिंपल इंटरेस्ट का मतलब साधारण ब्याज में। यस और नो? चलो चलते हैं, अब <clears throat> लिखते हैं सिंपल इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट का अर्थ क्या होता है? साधारण ब्याज। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। मान लो यदि किसी व्यापारी ने, यदि किसी व्यापारी ने कोई मूलधन, कोई मूलधन सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत की वार्षिक ब्याज की दर से, ध्यान से सुने, यदि किसी व्यापारी ने कोई मूलधन सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत की ब्याज से एक वर्ष के लिए, एक वर्ष के लिए यानी कि वन ईयर के लिए सिंपल इंटरेस्ट पे दिया, यानी कि ऑन एसआई। एसआई का मतलब क्या होता है? साधारण ब्याज पर दिया। यदि एक साल बाद, यदि एक साल बाद वह पूरी, पूरा मूलधन यानी कि वह पूरी राशि कितनी हो जाती है? थ्री फोर थ्री जीरो रुपए हो जाती है। तो बताइए जरा कि प्रिंसिपल क्या था, तो बताइए प्रिंसिपल क्या था। क्लियर है? If an amount with 16 is to 2 by 3% rate of interest and for 1 year become 3430, then find the principal. Then find the principal. If an amount with 16 is to 2 by 3% of rate of interest with 1 year on SI become 3430, then find the principal. ठीक है जी, अब हमें इसका सॉल्यूशन देखना है। <clears throat> अभी स्टेटमेंट नहीं है बच्चे, अभी हम सिर्फ कंसेप्ट सीख रहे हैं। जब मैं क्वेश्चन करवाऊंगा प्रॉपर तो क्वेश्चन या तो आप मैं पूरा स्टेटमेंट लिखूंगा या आपको पीडीएफ मिलेगी। क्लियर है? तो बेचिंत रहे, आराम से इस क्वेश्चन को सीखते रहे। मेरे ख्याल से हिंदी मीडियम के हो चाहे इंग्लिश मीडियम के हो, समझ पा रहे होगे मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं। क्लियर है? ये हमारा क्या है? रेट है। ये हमारा क्या है? रेट है। रेट का मतलब हमारी दर है। ये हमारा क्या है? समय है। समय का मतलब टाइम है। ये हमारा क्या है? सिंपल इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट का मतलब साधारण ब्याज है। ये क्या है हमारी अमाउंट। अमाउंट का मतलब मिश्र धन है। क्या है? मिश्र धन है। और ये हमारा क्या है? प्रिंसिपल, जो कि हमें निकालना है। सही है। अब हम छोटी क्लासेस में जब पढ़ते थे तब हमें बताया गया था ऐसे क्वेश्चनों को क्रैक करने के लिए सबसे पहले बच्चे मूलधन मानो कितना? सौ रुपए। हम बड़े शौक से लिखते थे माना मूलधन सौ रुपए। अब वो ट्रेंड जो वो पुराना हो गया है, वो कंपटीशन में हेल्प आपकी नहीं कर सकता। ये सुनो, वो कंपटीशन में हेल्प नहीं कर सकता, वो क्वेश्चन को सिर्फ लेंथी बनाएगा। छोटी क्लासेस में ठीक था, हमें ये क्वेश्चन आता था, हमें ढाई नंबर या दो नंबर मिल जाते थे। अब हमें मिलना है केवल, या मेंस का दे रहे हो तो दो नंबर, प्री का दे रहे हो तो, तो भी दो ही नंबर। <clears throat> सही हूं जी। अब आगे चलते हैं, इसको समझते हैं। हमने समझा कि sixteen is to two by three percent, सही हूं जी। अब इसका अर्थ हम जान चुके हैं, इसका अर्थ जो होता है वो होता है कितना? एक बटा छह। क्लियर है जी। और ये छह हमारा क्या होता है? बेस। बेस का मतलब जहां पे नींव रखी गई है, नींव का मतलब जहां से मामला शुरू हुआ, जहां से बातचीत शुरू हुई, वो हमारा क्या होता है बच्चे? बेस होता है। अब एक मिनट के लिए रुको और दिमाग पे जोर डालो और समझो इस बात को कि जब हम सर ने परसेंटेज का क्वेश्चन बोला था तब हमने क्या समझा था? नीचे वाले को ओरिजिनल नंबर समझा था। ओरिजिनल नंबर का मतलब वो नंबर समझा जो वो हमसे पूछना चाहता था। क्यों? क्योंकि उसी में गड़बड़ी कर रहा था। अब बात किसकी है? सिंपल इंटरेस्ट की।
एक मिनट के लिए अपने दिमाग में सोचें, किसी भी वस्तु पे साधारण ब्याज लगने के लिए जरूरी आखिर क्या होता है? क्या जरूरी समय है, क्या जरूरी दर है, क्या जरूरी सिंपल इंटरेस्ट है, क्या जरूरी मूलधन है, क्या जरूरी मिश्रधन है? इनमें से कौन सी ऐसी चीज है जो सबसे पहले होनी जरूरी है? दूसरी बात तो बाद में आएगी, जो सबसे पहले जरूरी होगी। सोच लिया? अब इस बात को जरा रिलेट भी कर लें, आपका सही है गलत आपको पता लग जाए। सबसे ज्यादा जरूरी होता है मूलधन। मूलधन का मतलब प्रिंसिपल। प्रिंसिपल ही जरूरी क्यों होता है? अरे भैया, जब तक तुम्हारे पास पैसे ही नहीं देने के होंगे तो क्या फर्क पड़ता है तुम्हारे पास दर है, क्या फर्क पड़ता है तुम्हारे पास ईयर है, और क्या फर्क पड़ता है तुम्हारे पास अमाउंट है, जिसका सवाल ही नहीं उठता बिना मूलधन के। यस और नो? तो इस बात को समझ लें, सिंपल इंटरेस्ट के लिए या इंटरेस्ट के किसी भी क्वेश्चन के लिए सबसे ज्यादा प्री रिक्वायरमेंट क्या है, वो है आपका मूलधन होना। और यहां पे ये जो छह होगा वो क्या होता है आपका बेस। बेस का मतलब जहां से मामला शुरू हुआ, जहां से बीमारी शुरू हुई, और इसमें बीमारी कहां से शुरू हो रही है, मूलधन से शुरू हो रही है। तो छह हमारा क्या हो जाएगा, मूलधन हो जाएगा। मूलधन का मतलब क्या हो जाएगा हमारा, प्रिंसिपल हो जाएगा। क्लियर है जी? छह मैंने क्या मान लिया, प्रिंसिपल मान लिया। यानी कि उस व्यापारी ने कितना पैसा दिया, छह रुपए दिए। यस और नो? कितने पैसा दिया, छह रुपए दिया। किस दर पे दिया, सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत की दर पे दिया। उसको कितना पैसा मिला, एक रुपया मिला। कितना पैसा मिला, एक रुपया मिला। यदि कितने वर्ष के लिए दिया, एक वर्ष के लिए दिया। यस और नो? अब इस बात को थोड़ा और इलेबरेट कर देता हूं। <clears throat> ये छह तुम्हारा क्या है, मूलधन। यस और नो? छह तुम्हारा क्या है, मूलधन। मूलधन का मतलब प्रिंसिपल। यस और नो? प्लस में एक तुम्हारा क्या है, ब्याज। हमेशा ध्यान में रखें, जब भी सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन हो, जब भी साधारण ब्याज का क्वेश्चन हो, जब जब साधारण ब्याज का क्वेश्चन आएगा आपको यह बात समझनी होगी कि ये जो नीचे वाला छह है वो हमेशा ही क्या होता है, मूलधन होता है। और ये जो ऊपर वाला एक जो होता है वो हमेशा ही क्या होता है, ब्याज होता है। ब्याज का मतलब क्या होता है, इंटरेस्ट होता है। कितने साल का इंटरेस्ट होता है, एक साल का इंटरेस्ट होता है। कितने साल का, एक साल का इंटरेस्ट होता है। क्लियर है? मैं इसको यहां पे लिख रहा हूं। ये क्या हो गया आपका, छह मूलधन हो गया, एक जो है वो आपका क्या हो गया, ब्याज हो गया। वर्ष कितना दिया है, एक वर्ष दिया है, तो गुणा में क्या करोगे, एक करोगे। तो पहले बोर्ड मास की हेल्प से हम जान लेंगे कि पहले क्या, पहले क्या होता है, divide, multiply, addition, subtraction. Yes और नो? तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करनी होगी। तो वन इंटू वन कितना होता है, वन। तो छह, सिक्स प्लस वन कितना हो गया, सेवन। और ये सेवन आपका क्या हो गया, क्या हो गया, आपकी अमाउंट हो गई। क्या हो गई आपकी अमाउंट हो गई। ये क्या होता है आपकी अमाउंट।
क्लियर है? ये मैंने लिख दिया सात, सही हूं जी। अब इस बात को और एक्सप्लेन फर्दर नोटेशन के साथ लिख देता हूं। ये जो सात आता है तुम्हारे पास, इसको हम बोलते हैं अमाउंट, इसी को हम क्या बोलते हैं? मिश्रधन। क्लियर है? अब आगे चलते हैं। ये जो छह लिखा हुआ है इसको हम क्या बोलते हैं? मूलधन, और इसी को हम क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल। क्लियर है? ये जो एक है जो लिखा हुआ है इसको हम क्या बोलते हैं? ब्याज। कितने साल का? एक साल का। एक साल का ब्याज इतना है। और ये क्या होता है आपका, जो एक बच गया, जो एक बच गया वो आपका क्या होता है? ईयर होते हैं। ये किसके रिप्लाई होते हैं? हाउ मैनी के। हाउ मैनी, कितने साल के लिए दिया। क्लियर है जी? ये था आपका पूरा कंसेप्ट, ऐसे हमें लिखना होता है। सही है? आपको समझ एक बार समझ में आ गया, आपके टिप्स पे मेथड हो गया तो आपके लिए चीजें बहुत आसान हो जाएंगी। यस और नो? अब मैंने जान लिया कि अगर मेरी राशि छह रुपए थी और छह पे सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत का क्या लगा? ब्याज लगा, तो ब्याज कितना लगेगा? एक रुपया लगेगा। वो बोल रहा है कि उसकी राशि एक साल बाद कितनी हो गई? थ्री फोर थ्री जीरो। सही है? हमारे अनुसार हमारी राशि कितनी हुई है अभी तक? सात हुई है। अभी तक कितनी हुई है? सात हुई है। जो यानी कि जो हमारे अनुसार जो चीज सात रुपए हुई है वो एग्जामिनर के अनुसार, यानी कि जिसने क्वेश्चन दिया उसके अनुसार कितनी हो गई है? थ्री फोर थ्री जीरो, यानी कि थ्री की वैल्यू किसके बराबर? थ्री फोर थ्री जीरो के। यस और नो? यानी कि एक की वैल्यू किसके बराबर? बटे में सात, वैल्यू कितनी आ गई? फोर नाइन जीरो। कितनी आ गई? फोर नाइन जीरो। इस बात को वैसे, वैसे ही समझें कि सात केला की कीमत कितनी है? थ्री फोर थ्री जीरो, तो एक केले की कीमत कितनी हो जाएगी? फोर नाइनटी। यस और नो? हमें किसकी निकालनी है? छह की। छह की क्यों निकालनी है? अगले ने पूछा क्या है? मूलधन पूछा है। मूलधन पूछा है तो हम किसका जवाब देंगे? मूलधन का ही जवाब देंगे। यानी कि एक की वैल्यू चार सौ नब्बे है तो छह की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चार सौ नब्बे multiply by six, that is equal to two nine four zero. Yes और नो? यानी कि उसने कितने पैसे इन्वेस्ट किए थे, यानी कितने पैसे उसने उधार दिए? टू नाइन फोर जीरो, और उसको कितने मिले? थ्री फोर थ्री जीरो। कितने साल बाद? एक साल बाद। ब्याज की दर क्या थी? Sixteen is to two by three percent, that is rate of interest. तो हमने सीखा कैसे एक प्रतिशत का क्वेश्चन सिंपल इंटरेस्ट में भेस बदल के पूछा जाता है। ऐसे ही हम सीखेंगे कि कैसे परसेंटेज सिंपल इंटरेस्ट से रिलेटेड है। सिंपल इंटरेस्टेड के बाद हम सीखेंगे कैसे परसेंटेज प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से रिलेटेड है, कैसे प्रतिशत के क्वेश्चन घुमा फिरा के घुमा फिरा के उसी लैंग्वेज में उसी कंसेप्ट पे बार बार किसी अलग कंसेप्ट में पूछे जाते हैं और हम सोचते हैं हमसे वो क्वेश्चन बनता नहीं है, हम सोचते हैं कि क्वेश्चन वो टफ है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
हर क्वेश्चन पूरा अर्थमेटिक, पूरा अर्थमेटिक प्रतिशत के आसपास घूमता है। और ये बात एक एग्जांपल देके मैंने आपको प्रूव की है। हम अगले लेक्चर में देखेंगे कि कैसे सिंपल इंटरेस्ट में आने के बाद अब प्रतिशत प्रॉफिट एंड लॉस में आता है।